हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे संयोजकता कैसे बनाएं, यानी कि how to calculate Valency. यहाँ पर एक से लेकर 20 तक तत्वों के नाम, उनकी क्रमांक संख्याएं और उनके सिंबल लिखे गए हैं। जैसे ये हैं इनकी क्रमांक संख्याएं एक, दो, तीन लेकर दस तक और यहाँ पर ग्यारह से लेकर बीस तक। और ये है तत्वों के नाम hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. और इधर sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. और ये साथ में इनके सिंबल है। सबसे पहले हमने क्या करना है, इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में हमें हम पता होना चाहिए कि कैसे निकाले जाते हैं अलग-अलग तत्वों के, क्योंकि ये जो इनके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं अलग-अलग तत्व के, वह अलग-अलग शेल में व्यवस्थित होते हैं। किसी तत्व की जितनी क्रमांक संख्या होती है उतने ही उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वह अलग-अलग कक्ष में व्यवस्थित होते हैं। जैसे जो नाभिक के सबसे नज़दीक वाला कक्ष होता है उसे के शेल या के कक्ष कहते हैं, अगले वाले कक्ष को एल, उसके बाद वाले को एम और उसके बाद वाले को एन कक्ष कहते हैं, जहां पर इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। सबसे पहले नाभिक के सबसे नज़दीक वाला शेल, जैसे ये न्यूक्लियस के सबसे नज़दीक वाला शेल है, वो भरा जाता है इलेक्ट्रॉन के साथ। के कक्ष में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, एल कक्ष में अधिकतम आठ, एम कक्ष में यानी कि जो एम जो तीसरा कक्ष है इसका है उसमें अठारह और एन कक्ष में बत्तीस। अभी आपने जो नियम याद रखना है वो आपने रखना है दो, आठ, आठ और दो अलग अलग शेल के लिए। हम एक से लेकर बीस तक की बात कर रहे हैं। जैसे हाइड्रोजन की क्रमांक संख्या एक है तो इसके पहले वाले कक्ष में केवल एक इलेक्ट्रॉन आएगा। इसी तरह से हीलियम का जो क्रमांक संख्या दो है तो उसके दो इलेक्ट्रॉन होंगे। पहले कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन तो दो इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से आएंगे। ये सेंटर में नाभिक है और ये पहला कक्ष है, दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ गए और ये अब पूरी तरह से भर चुका है क्योंकि पहले कक्ष में हमने अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन ही रखने हैं। उसके बाद लिथियम के पास तीन इलेक्ट्रॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन तो इसके पहले कक्ष में आएंगे और तीसरा इलेक्ट्रॉन जो होगा वो कहाँ पर आएगा, इसके दूसरे कक्ष में यानी कि एल कक्ष में। इसी तरह से अगर बेरिलियम की बात करते हैं तो पहले कक्ष में दो, हमने चार पूरे करने हैं इलेक्ट्रॉन, तो बाकी के दो उसके दूसरे कक्ष में आएंगे। ये बेरिलियम में पहले कक्ष में दो, दूसरे कक्ष में भी दो, टोटल इलेक्ट्रॉन चार हैं। इसी तरह से हम इसको कुछ इस तरह से लिख लेते हैं। आगे हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख रहे हैं। एक तो एक, दो इलेक्ट्रॉन तो दो, तीन है तो हम कुछ इस तरह से लिखते हैं दो कॉमा एक, यानी कि पहले में दो दूसरे में एक। बेरिलियम का चार है तो दो कॉमा दो, पहले में दो दूसरे में दो। ऐसे बोरोन का पाँच है तो दो कॉमा तीन, आगे दो कॉमा चार, दो कॉमा पाँच, दो कॉमा छः, दो कॉमा सात और दो कॉमा आठ। इसी तरह से जब सोडियम की तत्व स्टार्ट होता है तो इसका क्रमांक संख्या ग्यारह है, तो पहले कक्ष में दो, दूसरे कक्ष में आठ, दो और आठ कितने हो गए दस, ग्यारह पूरे करने हैं, एक बचा, जो एक होगा वो तीसरे कक्ष में आएगा, क्योंकि मैंने बताया था हमने इसके लिए कौन सा नियम ध्यान रखना है। पहले बीस कर रहे हैं, दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा दो, यानी कि दो भर गए, अब ये आठ भर गया, ग्यारह पूरे कर रहे हैं तो वो तीसरे कक्ष में आएंगे। इसी तरह से मैग्नीशियम की बात करें तो मैग्नीशियम का अगर ये देखें तो इसमें क्या है, पहले कक्ष में है दो इलेक्ट्रॉन, उसके बाद आठ, दूसरे में दो और आठ दस हो गए, कितने बचे दो, दो बच गए हैं और दो तीसरे कक्ष में आए हैं। अगर इसको हम सिंपल शेल में ना शो करते हुए, एनर्जी लेवल में ना शो करते हुए सीधे इनके नेम लिखें तो हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं इन्हें, दो कॉमा आठ कॉमा एक, ग्यारह पूरे हो गए, फिर दो कॉमा आठ कॉमा दो, बारह पूरे हो गए, ऐसे ही आगे बढ़ते जाएंगे, दो कॉमा आठ कॉमा तीन, अब चौदह पूरे करने हैं, सिलिकॉन का है दो कॉमा आठ कॉमा चार, आगे फॉस्फोरस का पंद्रह नंबर है तो दो कॉमा आठ कॉमा पाँच, दो और दो और आठ दस, दस और पाँच पंद्रह, सोलह पूरा करना है आगे, दो कॉमा आठ कॉमा छः, दो और आठ दस और छः सोलह, सतारह पूरा करना है, दो कॉमा आठ कॉमा सात, आर्गन का अठारह पूरा करना है, दो कॉमा आठ कॉमा आठ। अब इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है तो अब हमने नेक्स्ट काउंटिंग शुरू कर देंगे। पोटाशियम की बात करते हैं, दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा एक। कैल्शियम की बात करेंगे, दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा दो। तो ये तो इसकी हो गई इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो ये हमने इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख लिया। अब हम बात करेंगे इसके आगे इसकी संयोजकता कैसे लिखनी है। सबसे पहले जिनके शेल कंप्लीट है, जाकर जो नोबल गैस है उनको लिखेंगे। पहले शेल में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दो, तो हीलियम जो है वह क्या एक नोबल गैस है। इसी तरह से नियॉन, इसके अंत में आठ इलेक्ट्रॉन है, ये भी एक नोबल गैस है, और यहाँ पर आठ किस के लास्ट में आए हैं, आर्गन के लास्ट में। तो जो जो नोबल गैस है उनकी संयोजकता क्या होगी, जीरो आपने यहाँ पे लिख लेनी है।
जीरो लिख लेंगे। और इधर न्यून के भी लास्ट में आठ थे तो इसकी संयोजकता भी क्या है, जीरो। और हीलियम जो होता है पहला शेल में दो इलेक्ट्रॉन ही अधिकतम आती है, उसका डुप्लेट कंप्लीट हो जाता है, इसकी संयोजकता भी है जीरो। संयोजकता लिखते समय हमने आउटर मोस्ट शेल, सबसे बाहरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, या कह सकते हैं संयोजक कक्ष कहा जाता है उसे हिंदी में, संयोजक कक्ष में यानी कि सबसे बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, उन्हीं संख्याओं को हमने देखना है। अगर किसी के सबसे बाहरी कक्ष में एक दो तीन चार हो तो वही उसकी संयोजकता होती है। जैसे हीलियम के बाहरी कक्ष में एक है तो इसकी संयोजकता एक ही होगी। और लिथियम, बेरिलियम और बोरोन, इसके बाहरी कक्ष में कितने हैं, वन टू थ्री और फोर, यही इसकी संयोजकता होगी। आगे पाँच छः सात है, इनको रोक देते हैं। अब यहाँ पर देखिए सबसे बाहरी कक्ष में, संयोजक कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार, तो यही इसकी संयोजकता होगी। एक दो तीन और चार। यहाँ पर बड़े नंबर आ गए। यहाँ पर क्या है, वन टू। कहने का मतलब अगर आखिरी कक्ष में एक दो तीन चार है तो वही उसकी संयोजकता होगी। लेकिन अब आगे बात आती है जिसमें नंबर चार से बड़ा हो उसमें कैसे लिखना है। अगर किसी का नंबर चार से बड़ा है तो हम उसको आठ में से लेस करके लिखेंगे, आठ में से घटा कर लिखेंगे। पाँच है, पाँच को आठ में से घटाएंगे तो कितना आता है, तीन। छः है, इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, दो। सात है बाहरी कक्ष में, आठ में सात लेस किया कितना आ गया, एक। और इसकी है, इसके सामने लिख देते हैं दो। इसी तरह से ये पाँच छः सात है तो आठ में से पाँच को लेस करेंगे तीन, आठ में छः लेस किया दो, आठ में सात लेस किया हमने तो इसकी संयोजकता आ गई एक। इस तरह से हम याद रखना, जो नोबल गैस होती हैं, जैसे इसके अंत में दो था और बाकी जिनके अंत में आठ होता है उनकी संयोजकता क्या होती है, जीरो होती है। और जिनके अंत में एक दो तीन चार हो तो उनकी संयोजकता वही होगी, और जिनके अंत में पाँच छः सात हो उनको हमने आठ में से लेस करके लिख देना है। मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.